नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Raju SIR के नाम से इस यूट्यूब चैनल के अंदर। एमसीक्यू वीडियो की इस कड़ी के अंदर एक और नया एमसीक्यू वीडियो हम लेके आए हैं community health officer exam CHO के पॉइंट ऑफ व्यू में। और आज के इस एमसीक्यू वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक और topic environment health and sanitation. जैसा कि सिलेबस के अंदर क्लियरली मेंशन है, environment health and sanitation से कई सारे क्वेश्चन बनेंगे, तो इस टॉपिक के जितने भी क्वेश्चंस हैं उनको विद रैशनल हम यहाँ पे सॉल्व करने वाले हैं। पूरा वीडियो लेक्चर देखें और इस टॉपिक को क्लियर करने का कोशिश करें। Purest water in nature is, nature के अंदर जो प्योरेस्ट वाटर है वो कौन सा कहलाता है? ऑप्शन है रिवर वाटर, नदी का पानी, रेन वाटर, बरसात का पानी, डीप वेल, कुएँ का पानी, इंपेंडिंग रिजर्वायर, जो जो इकट्ठा किया हुआ रहता है वो वाला पानी। चार ऑप्शन यहाँ पे दिए हुए हैं। प्योरेस्ट वाटर की यहाँ पे बात हुई है, which is the correct one? बिल्कुल कुछ लोग ठीक है, यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि सबसे प्योर वाटर जो होता है वो कौन सा माना जाता है? रेन वाटर। किसको माना जाता है? बरसात के पानी को। Rain water is the prime source of all water, it is the purest form of water in nature. ये वो बातें रेन वाटर के बारे में इंपॉर्टेंट है। रेन वाटर जो होता है वो सबसे प्योर वाटर इसलिए है क्योंकि इसके अंदर जो केमिकल होते हैं, है ना, केमिकल जो होते हैं वो बहुत न के बराबर होते हैं, है ना, सॉल्यूट्स, और ये बहुत सॉफ्ट वाटर होता है, बहुत ही सॉफ्ट वाटर माना जाता है रेन वाटर को, इसलिए इसको हमने कौन सा वाटर बोला? सेफ, प्योर और प्योरेस्ट अपन ऐसा बोल सकते हैं, नॉन पॉल्यूटेड वाटर बोल सकते हैं, कई सारे नाम इसको हम दे सकते हैं। तो एक तरह से soft water, non pathogenic form का वाला वाटर, लेस केमिकल वाला वाटर, सबसे प्योर वाटर इसको हम बोलते हैं। तो बी यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर बनेगा, rain water. Horrocks apparatus estimated, Horrocks apparatus जो है वो क्या चीज को एस्टिमेट करता है? फ्री क्लोरीन, फर्स्ट ऑप्शन है यहाँ पे, combined chlorine, A and B both, chlorine demand. चार ऑप्शन यहाँ पे दिए हुए हैं। होरॉक्स एपरेटस, एपरेटस का नाम है, ये बेसिकली क्या काम करता है? अगर आपने इस नाम को सुन रखा है तो मोटा मोटा आइडिया इसका होगा आपको, नहीं सुन रखा तो अभी हम इसके बारे में बात करते हैं। होरॉक्स एपरेटस जो होता है वो क्लोरीन की डिमांड को, क्लोरीन की डिमांड को एस्टिमेट करता है। करेक्ट आंसर क्या बनेगा? D, that is chlorine demand.
ये एक तरह का एपरेटस है, होरोक्स एपरेटस एक एपरेटस है जो कि फाइंड आउट करता है डोज ऑफ ब्लीचिंग पाउडर, है ना। जब हम वाटर को डिसइंफेक्टेड करते हैं, वाटर को डिसइंफेक्टेड करते हैं तो ब्लीचिंग पाउडर की डोज, है ना, क्लोरीन डिमांड मतलब dose of bleaching powder, dose of bleaching powder जो क्लोरीन है उस ब्लीचिंग पाउडर की डोज जो है, डोज ऑफ ब्लीचिंग पाउडर जो है उसको बेसिकली पता लगाता है, एस्टिमेट करता है उसकी रिक्वायरमेंट, किसको डिसइंफेक्टेंट करने के लिए, वाटर को, है ना, डिसइंफेक्शन ऑफ वाटर, वाटर के डिसइंफेक्शन के अंदर, वाटर के डिसइंफेक्शन के अंदर ब्लीचिंग पाउडर की कितनी डोज की रिक्वायरमेंट है, ब्लीचिंग पाउडर और क्लोरीन कह सकते हैं, उसी को हम क्लोरीन डिमांड के नाम से जानते हैं। और इसका जो फॉर्मूला होता है वो होता है N multiply by two gram of disinfected four double five litre of water. Not so important, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि आपको अगर पूछ लिया जाए होरोक्स एपरेटस जो है वो क्या एस्टिमेट करता है, तो आपका जवाब होना चाहिए क्लोरीन की डिमांड को या डोज ऑफ ब्लीचिंग पाउडर, कितना ब्लीचिंग पाउडर रिक्वायरमेंट है वाटर को डिसइंफेक्टेड करने के अंदर, उसी को हम क्लोरीन डिमांड के नाम से जानते हैं। तो करेक्ट आंसर यहाँ पे बनेगा D, chlorine demand. Most undesirable metal in drinking water, drinking water के अंदर सबसे अनडिजायरेबल मेटल, मेटल कौन सा होता है? अनडिजायरेबल, जो डिजायर नहीं है, जो जरूरत नहीं है, जो बहुत वर्स्ट है, वो कौन सा होता है? Undesirable metal in drinking water किसको माना जाता है? ऑप्शन है iron, copper, zinc, lead. Most undesirable drinking water के अंदर अनडिजायरेबल जो है मेटल कौन सा है इनमें से? बहुत बढ़िया, the correct answer is D, that is lead, है ना। आपने सुना होगा आयरन, कॉपर और जिंक तो फिर भी मिनरल्स के अंदर काउंट होते हैं, लेड जो है वो अनडिजायरेबल मेटल के अंदर काउंट होगा। सबसे मोस्ट अनडिजायरेबल मेटल जो ड्रिंकिंग वाटर के अंदर है वो लेड को माना जाता है, है ना। ड्रिंकिंग वाटर के अंदर सबसे अर्लियर जो है वो लेड ही देखा गया था, है ना। लेड पाइप्स जब जैसे सप्लाई होता था जब वाटर, तो लेड की वहां पे प्रेजेंसी थी, है ना। और ये अनडिजायरेबल जो है मेटल माना जाता था। हालांकि इसके अलावा अनडिजायरेबल मेटल्स के अंदर मैग्नीज भी होता है, एल्यूमिनियम भी होता है, लेकिन लेड को सबसे मोस्ट अनडिजायरेबल मेटल माना जाता है। ऐसा नहीं है आयरन और जो जिंक एंड कॉपर भी अनडिजायरेबल मेटल में आते हैं, लेकिन जब मोस्ट वाली चीज पूछी जाए तो जवाब है लेड, क्योंकि जो वाटर का सप्लाई था वो लेड पाइप्स के द्वारा अर्लियर होता था और उसकी वजह से लेड जो है वो सबसे ज्यादा अमाउंट में अनडिजायरेबल मेटल जो ड्रिंकिंग वाटर के अंदर है वो लेड सबसे ज्यादा होता है। अच्छा, इसके अलावा दो और सवाल बन सकते हैं, अनडिजायरेबल साल्ट और अनडिजायरेबल गैसेज। अगर आपको पूछे अनडिजायरेबल साल्ट और अनडिजायरेबल गैसेज, तो ये भी वहां पे पाई जाती है ड्रिंकिंग वाटर के अंदर। अनडिजायरेबल साल्ट के अंदर chloride, fluoride, nitrite, nitrates, calcium, magnesium ये सब होते हैं। और अनडिजायरेबल गैसेज के अंदर अमोनिया, हाइड्रोजन सल्फेट और मेथेन ये होती है गैसेज। तो साल्ट में बड़ा नाम है क्लोरीन, क्लोरीन, और अगर मैं बात करूं सॉरी क्लोराइड्स, और अगर मैं बात करूं गैसेज की तो इसमें बड़ा नाम है अमोनिया। ये अनडिजायरेबल साल्ट और गैसेज। और अगर आपको यहाँ पे पूछे मेटल तो जवाब है lead. Scabies, an infection of the skin caused by Sarcoptes scabiei. We all know scabies एक बीमारी है, और किसकी बीमारी है? स्किन की एक बीमारी है स्केबीज, जिसका कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म कौन है? सार्कोप्टिस स्केबी। स्केबीज का कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म है सार्कोप्टिस स्केबी। सवाल ने ये पूछा है ये एग्जाम्पल है, किसका एग्जाम्पल है? ऑप्शन है ये वाटर बॉर्न डिजीज है, दूसरा ऑप्शन यहाँ पे लिखा हुआ है ये वाटर वॉश्ड डिजीज है, थर्ड ऑप्शन है ये वाटर बेस्ड डिजीज है, एंड फोर्थ ऑप्शन है ये वाटर रिलेटेड डिजीज है। चार ऑप्शन यहाँ पे दिए हुए हैं। स्केबीज एक बीमारी होती है स्किन की, सार्कोप्टिस स्केबी इसका पॉजिटिव ऑर्गेनिज्म है। इस तरह की बीमारी जो है वो किसका एग्जाम्पल है? Water borne, water washed, water based, water related. कई सारे लोगों ने जवाब दिया वाटर बोर्न डिजीज, जो कि बिल्कुल खोटा जवाब है। स्केबीज वाटर बोर्न डिजीज कभी भी नहीं है, स्केबीज जो है वो वाटर बोर्न डिजीज नहीं मानी जाती है। बहुत अच्छे, ये वाटर वॉश्ड डिजीज है। बोले सर अगर वाटर बोर्न नहीं है तो वाटर वॉश्ड होगी, <laughs> तो ये सही बात है, है ना, वाटर वॉश्ड डिजीज है। वाटर वॉश डिजीज जो है आ, कौन कौन सी होती है और ये क्या होती है? तो it in water wash disease जो है उसमें आ, जो इन्फेक्शन होता है वो आउटर बॉडी सरफेस के अंदर होता है, है ना, जिसका रीजन होता है इनएडिक्वेट यूज ऑफ वाटर और इम्प्रॉपर हाइजीन। अगर हम वाटर से वाटर का यूज इनएडिक्वेट करते हैं या हाइजीनिक वाटर यूज नहीं करते हैं या बॉडी का हाइजीन मेंटेन नहीं कर पाते हैं, तो उसकी वजह से जो बीमारी होती है उनको वाटर वॉश डिजीज कहती है, जो कि हमेशा कैसे होती है? आउटर बॉडी सरफेस पे। वाटर बॉर्न जितनी भी डिजीज होती है वो इनर बॉडी के अंदर होती है, है ना। जैसे आपने पानी पिया और गैस्ट्रोएंटराइटिस हो गई, कोलेरा हो गया, ये वाटर बॉर्न डिजीज है, है ना, जो अनहाइजीनिक पानी की वजह से पैदा हुई, जो कि इंटरनल डिजीज होती है। और अगर वो आउटर स्किन के ऊपर हो रही है तो ये एक्सटर्नल डिजीज होती है, इनको वाटर वॉश्ड डिजीज के नाम से हम जानते हैं। वो इसलिए होती है क्योंकि हम वाटर का यूज इनएडिक्वेटली करते हैं, इम्प्रॉपर हाइजीनिक करते हैं, हम नहाने से डरते हैं, है ना, हम हम मतलब पानी को डालते ही नहीं है शरीर के ऊपर, शरीर को वॉश करने के लिए। और अगर आपने वाटर को से बॉडी को वॉश ही नहीं किया तो डेफिनेटली हाइजीन मेंटेन नहीं रहेगा, तो इसको वाटर वॉश डिजीज कहते हैं। और कौन कौन सी डिजीज होती है वाटर वॉश में? स्केबीज के अलावा, स्केबीज के अलावा एक बीमारी है ट्रेकोमा, ट्रेकोमा, ये भी अनहाइजीन एनवायरनमेंट की वजह से होती है। एक बीमारी होती है टाइफस, कौन सी बीमारी होती है? टाइफस, ट्रेकोमा, टाइफस। इसके अलावा जो है इम्प्रॉपर हाइजीन की वजह से और बीमारी के अंदर डिसेंट्री है ना, डिसेंट्री ये बीमारी भी रहती है इम्प्रॉपर हाइजीन सैनिटेशन की वजह से। अमीबिक डिसेंट्री भी बोलते हैं, वो भी होती है, है ना, बेसिलरी डिसेंट्री भी होती है। सो, इसके बीच बीमारी जो है वाटर वॉश डिजीज के अंदर आती है, जिसमें इसके बीच जो बीमारी है हम इंटेगुमेंट्री में पढ़ते हैं सार्कोप्टिस, इसके भी इसका पॉजिटिव ऑर्गेनिज्म है। और ये बीमारी जो है इसमें बॉडी के ऊपर बुरोज लाइन फॉर्मेशन होते हैं। क्या बनते हैं? बुरोज, है ना, तो बुरोज फॉर्म होते हैं और प्रूराइटिस होती है, इंटेंसिव प्रूराइटिस होती है, बहुत ज्यादा खुजली होती है, तो बुरोज बनता है और प्रूराइटिस होती है। इसके अलावा स्केबीज बीमारी जो होती है वो ट्रांसमिट होती है डायरेक्ट कांटेक्ट की वजह से, और उसका जो ड्रग ऑफ चॉइस रहता है, ड्रग ऑफ चॉइस वो फाइव परसेंट परमेथ्रिन होती है, है ना, परमेथ्रिन ऑइंटमेंट आती है और ये फाइव परसेंट परमेथ्रिन ऑइंटमेंट स्केबीज की ड्रग ऑफ चॉइस के अंदर मानी जाती है, ये इसकी ड्रग ऑफ चॉइस है। इसके अलावा ओरल फॉर्म के अंदर आइवरमेक्टिन दवाई दी जाती है, टैबलेट फॉर्म में आती है। और ये इसके बीच बीमारी जो है वो कॉन्टेक्ट हाईली इन्फेक्शियस डिजीज है, डायरेक्ट कॉन्टेक्ट से फैलती है, है ना, इसलिए वहां पे ध्यान रखने का जरूरत होता है। तो यहाँ पे सवाल पूछा है कि किस तरह का एग्जाम्पल है, तो जवाब होना चाहिए water washed disease. All are water washed disease except, सारी वाटर वॉश डिजीज है एक को छोड़ के। अभी हमने पढ़ा वाटर वॉश डिजीज कौन कौन सी है, तो उसके ही एग्जाम्पल मिलेंगे, आप इसको बड़े आसानी से पहचान पाएंगे मेरे हिसाब से, अगर आपने अभी जो एग्जाम्पल हमने पढ़े थे वो आपने ध्यान दिए हो तो। स्केबीज वाटर वॉश डिजीज थी, ट्रेकोमा हमने पढ़ा वहां पे, टाइफॉइड एंड कंजक्टिवाइटिस। स्केबीज वही, ट्रेकोमा आंख की बीमारी है, कंजक्टिवाइटिस भी आंख की बीमारी है, दोनों ही वाटर वॉश डिजीज होती है। लेकिन टाइफाइड जो होता है, Salmonella typhi is the causative organism, और ये वाटर वॉश डिजीज में नहीं आती है। हमने बोला वाटर वॉश डिजीज ज्यादातर एक्सटर्नल होती है, ये एक्सटर्नल है, ये भी एक्सटर्नल है, कंजक्टिवाइटिस भी एक्सटर्नल है। ये तीनों बीमारियां वाटर वॉश्ड की वजह से हो सकती है, लेकिन टाइफॉइड जो है वो बीमारी वाटर वॉश्ड की वजह से नहीं होती है। तो एक्सेप्ट का क्वेश्चन था, करेक्ट जवाब यहाँ पे क्या बनेगा? टाइफॉइड, जो कि वाटर वॉश डिजीज में नहीं थे। टाइफस था वो, डिसेंट्री था, स्केबिस था, ट्रेकोमा था, कंजक्टिवाइटिस हो सकता है, लेकिन टाइफॉइड नहीं हो सकता। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या बनेगा? सी। क्वेश्चन एक्सेप्ट का था, कौन सी वाटर वॉश डिजीज नहीं होती है, जवाब था टाइफॉइड वाटर वॉश डिजीज नहीं होती है।
Temporary hardness of water is due to presence of, water की जो टेम्पररी हार्डनेस होती है वो किस चीज के प्रेजेंस होने की वजह से होती है? Temporary hardness of water is due to the presence of, option है bicarbonate of calcium and magnesium, second option है by chlorides of calcium and magnesium, nitrates of calcium and magnesium, oxides of calcium and magnesium. Temporary hardness of water जो है कौन से कंटेंट के प्रेजेंट होने की वजह से होता है? ये बात होता है कि हार्डनेस जो है वो कैल्शियम और मैग्नीशियम की वजह से होती है, लेकिन ये जो कैल्शियम और मैग्नीशियम है ये किसके है? बाइकार्बोनेट्स के है, क्लोराइड्स के है, नाइट्रेट्स के है या ऑक्साइड्स के है? तो करेक्ट जवाब है बिल्कुल bicarbonate of calcium and magnesium. A यहाँ पे करेक्ट आंसर है। Temporary hardness of water is due to the presence of bicarbonate of calcium and magnesium. इनके बाइकार्बोनेट की प्रेजेंस के कारण वाटर की टेम्पररी हार्डनेस वहां पे रहती है। Indication of a fecal contamination of water is due to the presence of, fecal contamination जो वाटर का रहता है वो किस चीज के प्रेजेंट होने को इंडिकेट करता है, मतलब फीकल कंटामिनेशन हुआ है। फर्स्ट ऑप्शन है ई कोलाई, सेकंड ऑप्शन है वहां पे कोलीफॉर्म, थर्ड है एंटेरोकोकाई, फोर्थ है Clostridium difficile. Indication of a faecal contamination of water is due to the presence of, पानी में ऐसा क्या प्रेजेंट है जो इंडिकेट करता है कि ये फीकल से कंटामिनेटेड हुआ है? कौन सी चीज जो है वो बताएगी ये फीकल से कंटामिनेटेड हुआ है? E coli, coliform, enterococci, Clostridium difficile. और इस क्वेश्चन को मैं एक्सेप्ट बनाऊं तो ज्यादा बेटर है। Indication of faecal contamination water is due to the presence of all except, क्योंकि यहाँ तीन चीजें हैं एक नहीं है, तो प्रेजेंस ऑफ ऑल एक्सेप्ट ये क्वेश्चन पूरा अब बना है, सारे है एक को छोड़ के, E coli, coliform, enterococci, Clostridium difficile. तो जो अपना फीकल होता है, स्टूल होता है, नॉर्मली जो इंटेस्टाइन होती है उसके अंदर हेल्दी फ्लोरा होते हैं, और हेल्दी फ्लोरा ई कोलाई भी होता है, कोलीफॉर्म भी होता है, एंटेरोकोकाई भी होता है। ये तीनों के तीनों इंटेस्टाइनल फ्लोरा है, ये तीनों के तीनों इंटेस्टाइनल फ्लोरा है। ये जब तक इंटेस्टाइन के अंदर होते हैं तब तक कोई बीमारी नहीं करते हैं, लेकिन ये फ्लोरा जो होते हैं वो अगर इंटेस्टाइन से दूसरे ऑर्गन में चले जाते हैं तो वहां पे इन्फेक्शन का कारण बनते हैं। तो ये तीनों के तीनों स्टूल के अंदर प्रेजेंट होते हैं, और ये अगर स्टूल वाटर के साथ में मिक्स हो जाता है तो ये उसके अंदर भी प्रेजेंट होंगे। लेकिन क्लोस्ट्रीडियम डिफिसिलाई जो है वो इंटेस्टाइनल फ्लोरा में नहीं होता है, तो ये फीकल कंटामिनेशन, इसकी प्रेजेंसी फीकल कंटामिनेशन से वाटर के कंटामिनेटेड होने की कंडीशन को इंडिकेट नहीं करता। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या बनेगा? डी। एक्सेप्ट का क्वेश्चन था इसलिए डी करेक्ट है। बाकी तीनों इंटेस्टाइनल फ्लोरा है और वो फीकल मैटर के अंदर होते हैं नॉर्मली, और वो वाटर को कंटामिनेटेड करते हैं।
The best parameter to measure air pollution is, air pollution को मेजर करने का सबसे बेस्ट पैरामीटर किसको माना जाता है? एयर पॉल्यूशन को अगर आपको मेजर करना है तो बेस्ट पैरामीटर कौन सा होगा? SO2, CO2, CO, N2O। चार यहाँ पे ऑप्शन दिए हुए हैं। एयर पॉल्यूशन को आपको मेजर करना है और एयर पॉल्यूशन को मेजर करने का सबसे बेस्ट पैरामीटर यहाँ पे पूछा है SO2, CO2, CO और इसके अलावा N2O, which is the best parameter to measure air pollution. बिल्कुल ये भी एक तरह का बहुत थोड़ा सा नया क्वेश्चन है, डायरेक्ट क्वेश्चन है और इस तरीके के डायरेक्ट क्वेश्चन CHO के एग्जाम में बनने की पूरी पूरी संभावना है, जहां पे कोई तरह का लॉजिक नहीं लगता है। अगर आप क्वेश्चन से वाकिफ हो रखे हैं, क्वेश्चन को आपने कहीं देख रखा है, तब तो आप उस क्वेश्चन को पहचान के आंसर लिख पाएंगे, और अगर आपने उसको नहीं सुन रखा है तो आप उसका आंसर नहीं दे सकते। सो देखिएगा, सल्फर डाइऑक्साइड जो, अ, अ, जो एयर के अंदर सल्फर डाइऑक्साइड जो, अ, पॉल्यूटेंट्स होते हैं वो सबसे बेस्ट इंडिकेटर है, अ, एयर पॉल्यूशन का मेजर करने का। तो बेस्ट इंडिकेटर या बेस्ट पैरामीटर पूछा है तो सल्फर डाइऑक्साइड ऑप्शन ए के अंदर है SO2, इसको हम बोलते हैं सल्फर, सल्फर डाइऑक्साइड, और सल्फर डाइऑक्साइड जो है वो बेस्ट पैरामीटर है to measure air pollution. Sulphur dioxide best parameter to measure air pollution, याद रखिएगा। अगर आपको कोई पूछे best measurement of air pollution sulphur dioxide. एक और वर्ड वहां पे इंपॉर्टेंट है, अ, आपको पूछ ले best biological indicator of air pollution, best biological indicator कौन सा? Biological indicator. अगर ये पूछ ले कि best biological indicator for air pollution, तो यहाँ पे जवाब बनेगा लाइकेन। क्या बनेगा? लाइकेंस। तो दो अलग-अलग बातें हैं। यहाँ पे है sulphur dioxide SO2 is the best parameter to measure air pollution. हालांकि एयर पॉल्यूशन के अंदर सल्फर डाइऑक्साइड के अलावा NO2, इसके अलावा CO है ना, हाइड्रोकार्बन्स, पार्टिकल मैटर, CFCs, ammonia, इन सब का रोल होता है। सारे ही जो है एयर को पॉल्यूटेंट करते हैं, लेकिन बेस्ट पैरामीटर जब पूछा जाए तो sulphur dioxide. Air velocity is measured by, air की वेलोसिटी जो है वो किससे मेजर करते हैं? ऑप्शन देखिएगा, one option is high, hygrometer, psychrometer, anemometer, wet bulb thermometer. कौन सा मीटर है जिससे हम मेजर कर सकते हैं और किसको मेजर कर सकते हैं? Air velocity. क्या मेजर करनी है आपको? Air velocity. तो एयर वेलोसिटी को मेजर करने वाला मीटर, एनी आइडिया?
बिल्कुल सीधा सवाल है, डायरेक्ट क्वेश्चन है। बहुत अच्छे, कुछ लोगों ने इसको पहचान भी लिया है। ये है एनेमोमीटर, एनेमोमीटर, एनेमोमीटर। एयर की वेलोसिटी को, ए फॉर एयर और ए फॉर एनेमो, एयर की वेलोसिटी को अगर आपको मेजर करना है, एयर की वेलोसिटी को, तो क्या यूज करते हैं? एनेमोमीटर। यहाँ पे एक लिखा हुआ है वेट बल्ब थर्मोमीटर, जो डी ऑप्शन के अंदर है। वेट बल्ब थर्मोमीटर जो है वो एयर के टेम्परेचर को मेजर करता है, थर्म-, थर्मो वर्ड फॉर टेम्परेचर, तो एयर के टेम्परेचर को, वेलोसिटी को नहीं करता, ये एयर के टेम्परेचर को मेजर करता है। लेकिन ये जो हमने नाम पढ़ा है एनेमोमीटर, ये एयर के, अ, किसको मेजर करेगा? वेलोसिटी को मेजर करने का काम करता है। तो ये दोनों के अलग-अलग यहाँ पे फंक्शन है। एयर के, अ, अगर वेलोसिटी पूछे तो एनेमोमीटर, और अगर आपको टेम्परेचर पूछे तो जवाब होना चाहिए wet bulb thermometer. Dry bulb thermometer भी आता है और वेट बल्ब थर्मोमीटर भी आता है, मैक्सिमम थर्मोमीटर भी आता है, मिनिमम थर्मोमीटर भी आता है, अलग-अलग होते हैं। सारे ही टेम्परेचर को मेजर करने के पॉइंट ऑफ व्यू में यूज लिए जाते हैं। CO2 in air is measured by, air के अंदर जो CO2 होती है उसको मेजर कैसे किया जाता है, किस मीटर के द्वारा किया जाता है? पहला है मैनोमीटर, सेकंड वन है हाइग्रोमीटर, थर्ड वन है कीफर टेस्ट और फोर्थ वन है नन। चार ऑप्शन यहाँ पे दिए हुए हैं और आपको सवाल ने पूछा है CO2 जो एयर के अंदर है उसको मेजर किस चीज के द्वारा किया जाएगा, क्या तरीका है जिससे आप एयर के अंदर CO2 को मेजर कर सकते हो। चार ऑप्शन यहाँ पे दिए हुए हैं, which is the correct one. CO2 मतलब कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड। क्या खास बात है इसकी, जो ग्रीन हाउस गैसेज मानते हैं हम, है ना, ग्रीन हाउस गैसेज जो हम मानते हैं, उस ग्रीन हाउस गैसेज के अंदर CO2 एक मेजर गैस होती है, है ना। ग्रीन हाउस जो गैस होती है, ग्रीन हाउस, उस ग्रीन हाउस गैस के अंदर CO2 जो होती है वो एक मेजर गैस होती है, carbon dioxide. Second highest contribution इसका रहता है। First highest contribution green house gas के अंदर वाटर वेपर का रहता है, सेकंड हाईएस्ट कंट्रीब्यूशन किसका रहता है, कार्बन डाइऑक्साइड का। इसके अलावा मीथेन और ओजोन, ओजोन लेयर होती है जो कि बेनिफिशियल है, जो अल्ट्रा वायलेंट ट्रांसमिशन होता है उसको कट डाउन करने के अंदर, है ना। और जो सीएफसी होती है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन, जो फ्रीज वगैरह में यूज करते हैं, वो इस ओजोन लेयर को डिप्लेट्स करती है, है ना, जिससे ग्रीन हाउस इफेक्ट जो है वो गड़बड़ हो रहा है। तो ग्रीन हाउस के अंदर कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो सेकंड हाईएस्ट कंट्रीब्यूशन करती है। हमें सवाल ने पूछा कि ये जो कार्बन डाइऑक्साइड है, है ना, कार्बन डाइऑक्साइड ज्यादातर कोल कंब्यूजन या को, कोल के यूज की वजह से ज्यादातर ये बनती है। तो ये जो कार्बन डाइऑक्साइड है इसको मेजर करने के लिए जो टेस्ट किया जाता है उसके बारे में पूछा है, और यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या बनेगा, कीफर टेस्ट। करेक्ट आंसर क्या बनेगा, कीफर टेस्ट। सी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। कीफर टेस्ट जो टेस्ट है जिसे आप CO2 को एयर को मेजर कर सकते हैं, तो सी यहाँ पे करेक्ट आंसर है, कीफर टेस्ट।
The acceptable noise level is, acceptable noise level कितना होता है, कि, कितने लेवल वाले नॉइस को आप एक्सेप्ट कर सकते हैं? 85 डेसिबल, 90 डेसिबल, अ, 95 डेसिबल और 100 डेसिबल। एक्सेप्टेबल नॉइस का जो लेवल है, साउंड का वो लेवल जिसको हमारे ईयर जो है वो क्या कर सकते हैं, एक्सेप्ट कर सकते हैं, उस नॉइस के लेवल को कितना माना जाता है, नॉर्मली वो कितना होता है। So the correct answer is acceptable noise level is 85 decibel. कितना होता है, कितना नॉइस का लेवल हम एक्सेप्ट कर सकते हैं, 85 डेसिबल। इससे ज्यादा नॉइस का लेवल होने पे क्या होने की संभावना होती है, वहां पे ईयर को जो है वो प्रॉब्लम होती है, ईयरिंग में अ, दिक्कत होने लग जाती है, है ना। साउंड के जो अलग-अलग लेवल है, है ना, नॉइस के जो अलग-अलग लेवल है, नॉर्मल कन्वर्जन जो होता है वो 60 टू 70 डेसिबल पे होता है, 60 से 70 डेसिबल पे। मैक्सिमम इसको 85 तक हम एक्सेप्ट कर सकते हैं। 60 से 70 पे नॉर्मल कन्वर्जन होता है। जो विस्परिंग होती है, फुसफुसाहट होती है, वो जो वो धीरे धीरे जो बात करने का तरीका होता है, विस्पर जिसको हम बोलते हैं, वो 20 टू 30 डेसिबल का साउंड होता है। विस्पर अगर आपको पूछे तो 20 टू 30 डेसिबल का साउंड होता है। नॉर्मल कन्वर्जेशन 60 से 70 डेसिबल पे होता है और 85 से ज्यादा पे डैमेज करना शुरू करता है ये। 85 से ज्यादा डेसिबल नहीं होना चाहिए, ये इंपॉर्टेंट बात होती है, है ना। इससे ज्यादा होने पे मतलब टॉलरेंस जो साउंड का लेवल है हमारे ईयर का वो 85 है, इससे ज्यादा होने पे डैमेज होना शुरू होता है और ईयरिंग डिफॉल्ट होना शुरू हो जाएगा। मैकेनिकल डैमेज जो है वो 150 से 160 डेसिबल के ऊपर होने लग जाता है। 150 से 160 जब जेट एयरवे टेक ऑफ करते हैं उस समय जो साउंड होता है वो होता है बड़ा खतरनाक साउंड है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर बनेगा, एक्सेप्टेबल पूछा है इसलिए 85 decibel. Waste water from kitchen is called, kitchen के अंदर जो वेस्ट वाटर होता है उसको किस नाम से जाना जाता है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Refuse, garbage, suelage, sewage. Waste water from kitchen, इसको ग्रे, ग्रे वाटर भी कहते हैं। क्या कहते हैं? ग्रे वाटर। कौन सा होता है वो? ग्रे वाटर भी कहते हैं। Waste water from kitchen grey water के नाम से जाना जाता है। इसको बोलते हैं सुलेज। क्या बोलते हैं? Suelage. It's not refuse, it's not garbage, not sewage, it's suelage. क्या कहते हैं इसको? सुलेज कहते हैं। सुलेज जो होता है नॉन इंडस्ट्रियल वेस्ट वाटर जो जनरेट होता है डोमेस्टिक प्रोसेस के दौरान, किचन में, लॉन्ड्री में, बाथ के दौरान, है ना, इसको ग्रे वाटर या सुलेज के नाम से हम जानते हैं। और ब्लैक वाटर जो होता है, जो टॉयलेट्स का वाटर होता है उसको ब्लैक वाटर कहते हैं। और व्हाइट वाटर जो होता है वो ग्राउंड वाटर को कहते हैं, पोर्टेबल वाटर।
है ना। इसको ग्रे वाटर कहते हैं सुलेज को, जो किचन से होता है। टॉयलेट में होता है उसको ब्लैक वाटर कहते हैं, और ग्राउंड वाटर जो होता है उसको व्हाइट वाटर के नाम से हम जानते हैं। तो ये अलग-अलग कंसेप्ट है, अलग-अलग वाटर की फॉर्म है। यहाँ पे करेक्ट आंसर है सुलेज। अगर आपको सीधा सवाल पूछा जाएगा, और बहुत इंपॉर्टेंट है कि अगर आपको पूछे कि किचन के अंदर से जो वेस्ट वाटर निकलता है उसका नाम क्या है, रिफ्यूजेज, गार्बेज, सुलेज या सीवेज, तो करेक्ट आंसर है सुलेज। सीवेज को हमने कई बार सुना है, सीवेज है ना, जो वेस्ट वाटर कम्युनिटी के अंदर निकलता है, सॉलिड, लिक्विड और एक्सक्रीटा फॉर्म के अंदर, घरों से जो गलियों के अंदर होता है, यार्ड जो हम वॉश करते हैं उससे जो बनता है उसको हम सीवेज बोलते हैं, है ना। सीवेज का वाटर आपने सुना होगा, ये बड़ा नाम है, तो सीवेज उसको बोलते हैं। लेकिन जो किचन से निकलता है उसको सीवेज नहीं बोल के क्या बोलते हैं, सुलेज। तो कई लोगों का जवाब सीवेज था, वो भी गलत जवाब है। करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए, सुलेज, जो कि वेस्ट वाटर है। और कहाँ से ओरिजिनेट होता है ये वेस्ट वाटर, किचन से इसका ओरिजिन देखने को मिलता है। इस वाटर को सुलेज तब तक बोलते हैं जब तक इसमें क्या नहीं है, ह्यूमन एक्सक्रीटा नहीं है। सुलेज में क्या नहीं होता है, ह्यूमन एक्सक्रीटा, जबकि सीवेज में क्या होता है, ह्यूमन एक्सक्रीटा होता है, है ना। ह्यूमन एक्सक्रीटा नहीं होने की वजह से इसको हम सुलेज के नाम से जानते हैं। Most satisfactory method of refuse disposal is, जो रिफ्यूज डिस्पोजेबल करते हैं, है ना, रिफ्यूज जो कचरा होता है उसका डिस्पोजिंग जो करते हैं, उसका मोस्ट सेटिस्फैक्ट्री मेथड कौन सा होता है? Most satisfactory, dumping, control tipping, incineration, manure pits. Most satisfactory method refuse disposable का हमेशा माना जाता है कंट्रोल्ड टिपिंग को। किसको माना जाता है? कंट्रोल्ड टिपिंग को, है ना। कंट्रोल्ड टिपिंग का मतलब होता है सैनिटरी लैंडफिल्ड, है ना, सैनिटरी, सैनिटरी लैंडफिल, लैंडफिल ये नॉर्मली हम काम में भी लेते हैं, है ना। ये हमेशा नीचे की तरफ रहता है, ड्राई रहता है, रिफ्यूज लेयर के अंदर रहता है, जमीन के अंदर रहता है, है ना। और तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये मोस्ट सेटिस्फैक्ट्री मेथड इसको हम बोलते हैं। Trench method, ramp method, area method अलग अलग होते हैं इनके अंदर। कंट्रोल टिपिंग के तीन अलग अलग मेथड होते हैं। एक होता है trench, not so important, trench, ramp, area, ये अलग अलग होते हैं। लेकिन सवाल ये पूछा जाएगा कि most satisfactory method refuse disposal, जवाब होना चाहिए कंट्रोल टिपिंग। डंपिंग, इंसिनरेशन और मैन्योर पिट यहाँ पे गलत जवाब है, करेक्ट आंसर है कंट्रोल टिपिंग। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यू आज के वीडियो लेक्चर में हमने पढ़े। होप सो आपको वीडियो पसंद आएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट बॉक्स में अपना सुझाव जरूर डालें। और इसके अलावा एक काम करें, इस चैनल उस वीडियो को मैक्सिमम लोगों तक पहुंचाने की जिम्मेदारी उठाएं, ताकि भगवान कृष्ण के उस वाक्य को हम सार्थक कर सके कि सारथी बने, स्वार्थी ना बने। तो देखते हैं आप कितना सारथी बनते हैं, कितने लोगों की मदद करते हैं, और करके देखिएगा एक बार, अच्छा लगेगा। तो मिलते हैं दोबारा नए वीडियो के साथ में, नए टॉपिक के साथ में, नए कंसेप्ट के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।